दिल्ली एंसियार में मौसम बदला और बारिश से लोगों को उमस और चिपचिप वाली गर्मी से रहत मिली बारिश से दिल्ली का मौसम सुहाना और खुशनुमा हो गया मौसम विभाग ने गुरुवार के दिन भी दिल्ली NCR में तेज बारिश होने का अनुमान जुताया है बता दे लगतार बारिश होने की वज़े से दिल्ली में यमुना का जल्सतर बढ़ सकता है फिल्हाल अधिकारियों ने नदी के पास बसे गाओं को भी अलर्ट और सतर्क रहने के लिए कहा है बारिश की वज़े से दिल्ली का तापमान कम रहने वाला है आज यानी गुरुवार 25 जुलाई 2024 को दिल्ली में नियूंतम तापमान 41.08 डिग्री सेल्सियस और अधिक्तम तापमान 49.18 डिग्री सेल्सियस रहने का पूर्वनुमान है साथ ही हुमिडिटी लेवल 42 प्रतिशत रह सकता है बीते दिन भी दिल्ली इंस्यार में बारिश ने दस्तक दी जिसके बाद कई जगहों पर जलभराव की समस्या से लोगों को परिश्वानी का सामना करना पड़ा दिल्ली के कई इलाकों में भयंकर बारिश से सड़क पर चल रहे वाहनों की रफतार धीमी हो गई जिन इलाकों में बारिश से जलभराव हुआ उनमें छट्ता रेल चौक, निगम बोध घाट, आनंद परवत, जखीरा अंडर पास, दक्षने दिल्ली में आरके पुरम और उसके आसपास के इलाके भी शामिल है इसकी अलावा दिल्ली इंसियार के इलाके जैसे फरीदाबाद, नौईडा में भी लोगों को बारिश के बाद जलभराव से परिशानी का सामना करना पड़ा बता दे कि वीकेंड पर भी मौसम दिल्ली वालों पर महरबान रहेगा इस पूरे हफते यानी आने वाले शुकरवार और शनिवार को मध्यम बारिश, रविवार और सोमवार को हलकी बारिश होने की बात कही गई है बता दे दिल्ली के साथ साथ एंसियार के कई शहरों में भी मौसम का मिज़ास बदलने से लोगों को गर्मी से रहत मिली इस हफते दिल्ली से सटे, फरीदाबाद, नौईडा, ग्रेटर नौईडा और गाजियबाद की कई जगाहों पर हलकी बारिश हो सकती है फिल्हाल पूरे देश में मौनसून ने दस्तक दे दी है इस लिस्ट में सिक्किम, पुर्वोत्तर भारत, पस्चिमी उत्तर प्रदेश, उत्राखंड, हिमाचल प्रदेश, पंजाब के कुछ हिस्से, हरियाना, दिल्ली, मराटवाडा, मध्य महराश्टु, तेलंगाना, अ और गोवा के साथ-साथ पूर्वी राजस्तान के कुछ हिस्सों में मध्यम बारिश से भारी बारिश हो सकती हैं, इसके अलावा मध्य प्रदेश, चतीसगड, विधर्व और तटिय करनाटक के कुछ हिस्सों में हलकी से मध्यम बारिश और कुछ स्थानों पर भारी इश्वरी की रिपोर्ट